दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने पुराने email I'd को login करना चाहते हैं, जैसे कि आपके पास पहले एक नया फ़ोन था और अब आपके पास एक और फ़ोन है, तो अपने उसी email I'd को आप अपने पुराने फ़ोन में या अपने पुराने फ़ोन वा-, वाली email I'd को अपने नए फ़ोन में आप login करना चाहते हैं। हमारे कहने का मतलब है कि आपने पुरानी जीमेल आईडी को अगर आप ओपन करना चाहते हैं, रिकवर करना चाहते हैं, तो आप कैसे करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताएंगे। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है फिर भी आप आसानी से अपना जीमेल अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर email I'd ओपन कर लेना है। जब आप email I'd ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा और आपके फ़ोन में जो email I'd रजिस्टर होगा, जो email I'd login होगा, वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको अपने इसी email I'd के लोगो पर क्लिक कर देना है। जब आप इस email I'd के लोगो पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड अनदर अकाउंट का, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना गूगल चूज़ कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर गूगल को चूज़ करेंगे, गूगल को चूज़ करने के बाद हमारे सामने चेकिंग इन्फो चलेगा। अपने स्क्रीन का पासवर्ड डाल देना है, जो भी आपके स्क्रीन का लॉक पासवर्ड हो। जब आप डाल देते हैं उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। आपके सामने फिर से एक चेकिंग इन्फो चलेगा। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना पुराना जीमेल आईडी आपको login करना है, तो आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालना होगा या आपको अपना email I'd डालना होगा। जैसे कि आपने अपना email I'd बनाया है तो उसमें आपने एक फ़ोन नंबर रजिस्टर किया होगा, तो वही आपको नंबर यहाँ पर डाल देना है। अगर आपको इनमें से कुछ भी नहीं पता है, जैसे email I'd, आपको फ़ोन नंबर नहीं पता है, तो आपको फॉरगेट email पर क्लिक कर देना है। जब आप फॉरगेट email पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नेक्स्ट पेज यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डाल देना है या आपको अपना email डालना है। तो अब यहाँ पर आपको अपना Mobile नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको Mobile नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। आपका email I'd शो हो जाएगा। अगर आपका फ़ोन से email I'd शो नहीं होता है तो आपके घर पर आपके फैमिली मेम्बर के जितने भी फ़ोन नंबर हैं यहाँ पर आपको एक एक डाल के चेक कर लेना है। हो सकता है कि आपको याद ना हो कि हमने कौन सा Mobile नंबर यूज किया था email I'd को बनाते समय, तो हम यहाँ पर अपना Mobile नंबर डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे आप नेक्स्ट करेंगे उसके बाद आपके सामने आ जाता है फर्स्ट नेम, लास्ट नेम। आपने अपने email I'd में अपना क्या नेम रखा था वो आपको यहाँ पर डाल देना है, जैसे कि हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर नेम डालेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। आपके सामने आपका जो Mobile नंबर यहाँ पर डाला है उसका एक वेरिफिकेशन कोड होगा, यानी कि आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। अब यहाँ से आपको सेंड कर देना है, तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो आपको यहाँ पर डालना होगा। तो हम यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देते हैं। सेंड पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको इंतजार करना है और जो आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर पेस्ट किया है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। हमारे पास ओटीपी आ चुका है, कितना आया हुआ है अट्ठासी, और उसके बाद देख लेते हैं तिरानवे और नवासी। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं अट्ठासी और उसके बाद देख लेते हैं तिरानवे और नवासी। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं और उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। जब हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका वही email आईडी ओपन हो चुका है। यही आपका यहाँ पर नेम शो हो जाएगा और ये आपका email आईडी है। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास एक नया पेज आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना होता है, आपको अपना पासवर्ड डाल देना है और आपका email आईडी यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे, आपका login हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पर पासवर्ड नहीं पता है तो आपको यहाँ पर नीचे मिल जाता है आपको फॉरगेट पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। उसके बाद आपका email आईडी जहां पर भी login होगा उस मोबाइल फ़ोन के अंदर एक एसएमएस गया होगा, तो उस एसएमएस के अंदर आपको एक एस का ऑप्शन मिला होगा, तो एस करना है। तो जैसे कि हमारे ये email आईडी हमारा हमारे Realme C two lite five G mobile में और Samsung Galaxy M thirty mobile में हमारा login है, तो उस फ़ोन के अंदर हमारे पास मैसेज आ चुका है। तो हम यहाँ से एस कर देते हैं और हम यहाँ पर एस पर क्लिक करके जैसे हम यहाँ पर एस करेंगे, अब यहाँ पर देखेंगे कि हमारा पूरी तरीके से अकाउंट रिकवर हो चुका है। अब हमारे सामने आ चुका है क्रिएट पासवर्ड और यहाँ पर आपका कन्फर्म पासवर्ड। अगर आपका ये email आईडी कहीं पर भी login नहीं होगा तो आपके मोबाइल नंबर पर फिर से एक ओटीपी आएगा, वो आप जब डाल देंगे तो यहाँ से अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, वही पासवर्ड आपको यहाँ पर डाल देना है और सेव पासवर्ड पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपका email आईडी आपके फ़ोन के अंदर login हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने पुराने email आईडी को login कर सकते हैं अपने नए फ़ोन में या अपने किसी भी फ़ोन में, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।